Hi everyone and welcome to the Java placement course. आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं 2D arrays के बारे में। इससे पहले जो वीडियो थी उसमें हमने पढ़ा था 1D arrays के बारे में। अब 1D arrays में हमने कुछ होमवर्क प्रॉब्लम्स दिए थे, उनके सॉल्यूशंस उसी पीडीएफ में ऐड कर दिए गए हैं। इस लेक्चर के भी नोट्स और होमवर्क प्रॉब्लम्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल रहे होंगे। शुरुआत करते हैं 2D arrays के बारे में पढ़ने की। अब उससे पहले जान लें कि इनको पढ़ना इंपॉर्टेंट क्यों है। अब आप सोनली सिर्फ 2D arrays के क्वेश्चंस देखेंगे तो वो इतने कॉम्प्लेक्स नहीं होते, लेकिन अगर आप प्लेसमेंट या फिर आप कंपिटिटिव programming पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो आगे जाकर हम कुछ कॉम्प्लेक्स एल्गोरिदम्स पढ़ने वाले हैं, जैसे डायनेमिक programming हो गई, तो उन टेक्निक्स के अंदर 2D arrays का काफ़ी ज़्यादा यूज होता है, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं जब भी हमें टैबुलेशन जैसे प्रोसेसेस को करना होता है कोडिंग के अंदर। तो आगे जाकर जब हम कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स कर रहे होंगे तब 2D arrays की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, इसीलिए काफ़ी ध्यान से हमें इस कॉन्सेप्ट को पढ़ना है। इस लेक्चर के अंदर 2D arrays को बहुत बेसिक से शुरू करेंगे, डिक्लेयर कैसे करते हैं, यूजेस किस तरीके से होते हैं, विजुअलाइज कैसे होता है मेमोरी के अंदर, साथ के साथ इनपुट कैसे लेना है, आउटपुट कैसे लेना है, एक दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जिससे सारे के सारे जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं 2D arrays के बारे में वो क्लियर हो रहे होंगे। अब लेक्चर की शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि 2D arrays Java के अंदर होते क्या हैं। अब बात करें अगर 2D arrays की तो हम इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स में याद करें तो हम एक स्ट्रक्चर पढ़ा करते थे जो कुछ ऐसा दिखता था। इस स्ट्रक्चर को हम कहते थे मैथ्स के अंदर मैट्रिक्स। मैट्रिक्स में क्या होता था, कुछ रोज होती थी, कुछ कॉलम्स हुआ करते थे। रोज के अंदर भी नंबरिंग होती थी, जैसे वन टू थ्री, कॉलम्स के अंदर भी नंबरिंग होती थी one two three four. And इस तरीके से इस मैट्रिक्स के अंदर कुछ कुछ डेटा हम स्टोर करते थे, five four thirty nine forty two eighty six one zero two, कुछ इस तरीके का डेटा हम हर एक बॉक्स के अंदर भरा करते थे। एंड इस पर्टिकुलर बॉक्स का अगर हमें लोकेशन निकालना होता था तो इसको हम कहते थे रो कॉमा कॉलम। मतलब अगर इसकी रो है टू तो इसकी लोकेशन हो जाएगी टू कॉमा टू, क्योंकि रो भी टू है और कॉलम भी हमारा टू है। तो कुछ इस तरीके का बेसिक कॉन्सेप्ट हुआ करता था मैथ्स के अंदर। जो स्टूडेंट्स मैथ्स बैकग्राउंड से भी नहीं आ रहे, इस फिगर को अगर आप विजुअलाइज करके देख लेंगे तो इतना सा ही कॉन्सेप्ट था मैट्रिक्स का। बस ऐसा सा स्ट्रक्चर होता था, टेबल होती थी, रोज होती थी, कॉलम्स होती थी एंड हम लोकेशन निकालते थे। अब इसी मैथ्स के सेम स्ट्रक्चर को उठाकर अगर हम कोडिंग के अंदर डाल दें, अगर हम java के अंदर डाल दें, तो इसी मैट्रिक्स को हम कह देते हैं कोडिंग की भाषा में 2D arrays. तो इस तरीके का जब एक डिफरेंट डिफरेंट बॉक्सेस का कलेक्शन एक रेक्टेंगल की फॉर्म में हमें मिलता है, जिसके अंदर रोज होती हैं, जिसके अंदर कॉलम्स होते हैं, उसी स्ट्रक्चर को हम 2D arrays कह देते हैं। ये स्ट्रक्चर मेमोरी के अंदर भी लीनियरली स्टोर होता है। जैसे हमने 1D array में पढ़ा था, कि मेमोरी के अंदर वन डी एरे कुछ ऐसा दिख रहा होगा। अब इसी का आप एक कॉपी उठाकर नीचे रख दीजिए, इसका एक और कॉपी उठाकर हम नीचे रख दें और इस तरीके से रख दे जाएं तो हमारे लिए एक 2D array हमारे पास बनकर आ जाएगा। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है 2D arrays का। अब मैथ्स वाला मैट्रिक्स और कोडिंग वाला 2D array different कैसे है? क्योंकि कोडिंग में जिस लैंग्वेज की हम बात कर रहे हैं जो है java, वो एक जीरो इंडेक्स्ड बेस्ड लैंग्वेज है। जीरो इंडेक्स बेस्ड लैंग्वेजेस हमने पहले भी पढ़ा था arrays पढ़ते टाइम, वो लैंग्वेजेस होती हैं जिनमें arrays के जो इंडेक्स होते हैं वो जीरो से शुरू होते हैं। जैसे सी प्लस प्लस में भी arrays जो हैं वो जीरो से शुरू हो रहे हैं। मैटलैब एक ऐसी लैंग्वेज है जिसमें वन से शुरू होते हैं। अब यहाँ पर जीरो से शुरू हो रहे हैं तो हम जान सकते हैं कि जो हमारा रो नंबर वन होगा उसका इंडेक्स होगा जीरो, नेक्स्ट का इंडेक्स होगा वन, नेक्स्ट का इंडेक्स होगा टू। इसी तरीके से कॉलम नंबर वन का इंडेक्स जीरो, टू का वन, थ्री का टू एंड सो ऑन। अब यहाँ पे इंडेक्स एक्चुअल लोकेशन है, मतलब हमें जब भी कोड में उस जगह को एक्सेस करना है तो हम रो वन के लिए वन नहीं लिखेंगे, जीरो लिखेंगे। ये लॉजिक है इंडेक्सिंग का। यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ रोज हैं तीन, one two three, and total number of columns की अगर बात करें तो वो है five, one two three four and five. And इसी तरीके से ये जो टू डी एरे है ये थ्री क्रॉस फाइव साइज का टू डी एरे है, जहां पर सिंगल ब्लॉक जो है, सिंगल ब्लॉक या इसे सेल कह दें, इस पूरी एक लोकेशन को हम एक सेल कह देते हैं। तो ये जो सेल है इसका साइज होगा जिस भी टाइप का आपने टू डी एरे डिफाइन किया है उस टाइप के इक्वल। यानी अगर आपने इंट टाइप का टू डी एरे डिफाइन किया है तो इसका साइज हो रहा होगा आपके लिए चार बाइट्स। अगर हमने बूलियन टाइप का डिफाइन किया है तो हर एक सिंगल सेल का साइज हो रहा होगा वन बाइट। इसी तरीके से अगर हमें अपने टू डी एरे की मेमोरी निकालनी है, मेमोरी कंजम्पशन निकालनी है, तो वो हम निकाल सकते हैं rows multiplied by columns multiplied by हमारा जो डेटा टाइप है उसका साइज। तो अगर ये एक इंटीजर टाइप का टू डी एरे है तो इसकी टोटल मेमोरी कंजम्पशन जो हो रही होगी वो होगी इतने बाइट्स, रोज कॉलम्स एंड चार बाइट्स फॉर पर इंटीजर। तो कुछ इस तरीके का बेसिक कॉन्सेप्ट रहता है हमारे टू डी arrays का। अब बात करें कोड के अंदर टू डी arrays को कैसे डिफाइन करेंगे, तो जैसे हमने arrays के टाइम पर समझा था कि सबसे पहले लिखते थे टाइप, उसके बाद लगा देते थे स्क्वायर ब्रैकेट्स, उसके बाद लिखते थे अपने एरे का नाम जो हमने मान लीजिए नंबर्स लिख लिया, उसके बाद लिखते थे न्यू कीवर्ड इंट एंड फिर जो एक्चुअल साइज है वो। ये होता था वन डी एरे के लिए। अब बात करें टू डी arrays के लिए तो उसके लिए कुछ ऐसा डिक्लेरेशन रहता है जहां पर टाइप देते हैं पहले और फिर दो स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाते हैं, क्योंकि वन डी एरे एक डायमेंशन में था, टू डी एरे दो डायमेंशन में है, तो यहाँ पर रोज और कॉलम्स दोनों बताने पड़ेंगे। सिंगल वन डी एरे में हमें सिर्फ साइज बताना पड़ता था, यानी उसको अगर कॉलम की तरह देखें तो सिर्फ कॉलम था, वहां पर रो फिक्स थी, रो थी हमारी इज इक्वल टू वन।
यहाँ पर फिर आ जाएगा हमारे एरे का नाम, उसके बाद न्यू कीवर्ड, फिर दोबारा से टाइप लिखेंगे। सबसे पहले हम लिखते हैं नंबर ऑफ रोज कितनी चाहिए, उसके बाद लिखते हैं नंबर ऑफ कॉलम्स कितने चाहिए। जैसे प्रीवियस एग्जाम्पल में अगर हमें अपने एरे को डिफाइन करना होगा तो कुछ इस तरीके से करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे इंट, फिर दो स्क्वायर ब्रैकेट्स, फिर नंबर्स, उसको हमने नाम दे दिया। इसको हम कुछ भी लिख सकते थे, इसको हम एक मैट्रिक्स भी नाम दे सकते थे, कुछ भी नाम दे सकते थे। Is equal to new keyword, दोबारा से हमारा डेटा टाइप, एंड फाइनली सबसे पहले रोज एंड उसके बाद कॉलम्स। तो कुछ इस तरीके से हम अपना 2D array अपने कोड के अंदर डिफाइन कर रहे होंगे। एंड एक बार अगर बात करें कि 2D arrays में हर सेल की लोकेशन क्या होती है, तो ये हमने एक सैंपल 2D array ले लिया है जिसमें इस लोकेशन पर 8 एक नंबर स्टोर्ड है। अब इस 8 की अगर लोकेशन निकालने चले तो यहाँ पर रो है 0 और कॉलम है 1, रो है 0 और कॉलम है 1, तो इसकी लोकेशन होगी 0, 1। और इसी 0, 1 को हम कोडिंग में लिखेंगे कि सबसे पहले नाम लिख देंगे अपने 2D array का नंबर्स, उसके बाद लिखेंगे रो नंबर क्या है 0 और कॉलम नंबर क्या है 1। तो कुछ इस तरीके से इसका जो लोकेशन होगा कोड के अंदर वो हम इस तरीके से निकाल रहे होंगे। सिमिलरली एक और एग्जाम्पल लें इस 4 का, तो ये 4 स्टोर्ड है रो नंबर 1 पे और कॉलम नंबर 3 पे, तो 1, 3 हमने लिख लिया। इसको कोड में एक्सेस करने की कोशिश करेंगे इस पर्टिकुलर नंबर को या इस पर्टिकुलर मेमोरी लोकेशन को। तो हम लिख रहे होंगे अपने 2D array का नाम जो है नंबर्स, उसके बाद हमारा row which is 1 and then हमारा कॉलम which is 3। कुछ इस तरीके से हम अपनी जो लोकेशन है 2D array के अंदर उसको एक्सेस करेंगे। अब एक सिंपल सा कोड लिखते हैं। उस कोड में क्या करेंगे, इसी साइज का एक 2D array declare करेंगे, उसके एलिमेंट्स को इनपुट लेंगे और उन्हीं एलिमेंट्स को हम आउटपुट कर देंगे। देखते हैं किस तरीके से। तो सबसे पहले हमने अपनी एक क्लास बनाई हुई है 2D arrays और उसके अंदर अपना मेन फंक्शन हमने डिफाइन किया हुआ है। अब सबसे पहले एक स्कैनर क्लास की ऑब्जेक्ट बनाएंगे, इंपोर्ट कर लेते हैं अपना पैकेज। सबसे पहले इनपुट ले रहे होंगे यूजर से हमारे number of rows and number of columns. तो यहां पर हमने रोज इनपुट ले लिए, यहां पर हमने कॉलम्स इनपुट ले लिए। अब डिक्लेयर करेंगे अपना एरे। अब हमें क्या करना है, इस नंबर्स वाला जो 2D array है इसके सारे एलिमेंट्स को हमें इनपुट लेना है। उसको किस तरीके से इनपुट लेंगे, अब ध्यान से अगर याद करें तो arrays जब हम पढ़ते थे तो उसमें इनपुट लेते थे एक सिंगल लूप लगाकर। लूप लगाकर क्यों? क्योंकि बार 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 हमें size time size number of input लेने पड़ रहे थे यूजर से। यहां पर हमें कितने इनपुट्स लेने हैं, row multiplied by column number of inputs. क्यों रो मल्टीप्लाइड बाय कॉलम? क्योंकि टोटल अगर हम अपनी मैट्रिक्स, अगर अपना 2D array देखेंगे तो उसके अंदर rows into columns number of elements हैं। हम क्या करेंगे, इनपुट को किस तरीके से लेंगे, मान लीजिए हमें इनपुट में लेना है 1 2 3 4, five six seven eight. इस तरीके के कुछ नंबर्स हैं जो हमें इनपुट लेने हैं किस एरे के लिए, उस एरे के लिए जिसका साइज है टू क्रॉस फोर। अब सबसे पहले क्या करेंगे, एक लूप लगाएंगे जिसमें फर्स्ट रो के इनपुट्स ले लेंगे, फिर दूसरा लूप लगाएंगे जिसमें सेकंड रो के इनपुट्स ले लेंगे। इसी तरीके से अगर बड़ा साइज होता तो थर्ड लूप लगा, इसी तरीके से अगर बड़ा साइज होता तो फिर से एक लूप आ जाता जिसमें थर्ड रो के इनपुट, फिर फोर्थ रो के इनपुट, फिर फिफ्थ रो के इनपुट। तो किस तरीके से हो रहा होगा, for int i is equal to, अगर हम जीरो से लेकर कहाँ तक जाएं, जाएं हम थ्री तक, तो फर्स्ट रो इनपुट हो जाएगी। And for int i is equal to zero से अगर थ्री तक दोबारा जाए तो सेकेंड रो इनपुट ले लेंगे। अब हमने ये जो कॉन्सेप्ट है, बार बार जब लूप हमें रिपीट करने पड़ते हैं, इस कॉन्सेप्ट को हम कहते हैं, अब ये जो चीज़ है जिसमें हमें बार बार लूप्स को रिपीट करना पड़ रहा है, ये चीज़ हमने पहले भी पढ़ी है जब हमने पैटर्न्स के बारे में बात की थी। तो यहाँ पर हम एक तरीके से क्या करने वाले हैं, एक तरीके से यूज़ करने वाले हैं अपने नेस्टेड लूप्स। अगर नेस्टेड लूप्स नहीं पता आपको क्या होते हैं तो लेक्चर्स में पैटर्न्स वाली जो वीडियोस होंगी, दो वीडियोस हैं, उनमें से अगर आप फर्स्ट वीडियो भी देख लेंगे तो भी सफिशिएंट है, वहां से समझ आ जाएगा नेस्टेड लूप्स क्या होते हैं। पर यहाँ पर मतलब 2d arrays को करने से पहले हमें अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए नेस्टेड लूप्स की। नेस्टेड लूप यानी एक लूप के अंदर दूसरे लूप को रखना, और ये जो बाहर वाला आउटर लूप होगा ये एक चीज कंट्रोल करेगा और अंदर वाला जो इनर लूप होगा वो दूसरी चीज कंट्रोल करेगा। कुछ इस तरीके से हम 2d arrays के साथ खेल रहे होंगे अपने नेस्टेड लूप्स को यूज करके। अब एग्जैक्टली बात करें कि नेस्टेड लूप्स को कैसे यूज कर रहे होंगे। अब बाहर वाला जो आउटर लूप होगा उसको यूज करते हैं कंट्रोल करने के लिए हमारी रोज। तो बाहर वाला लूप कुछ इस तरीके से होगा, int i is equal to zero to one, क्योंकि जीरो और वन सिर्फ दो ही रोज हैं। और अंदर वाला जो इनर लूप होगा वो कंट्रोल करेगा हमारे कॉलम्स, यानी यहां पर लिख देंगे for int j is equal to zero to three. तो बार बार हर रो के लिए हम सारे के सारे कॉलम्स वाले एलिमेंट्स को इनपुट ले रहे होंगे। अगर आपने नेस्टेड लूप्स पहले से पढ़े हैं तो ये चीज़ जो है काफ़ी आसानी से समझ में आ जाएगी। तो जैसे ही outer loop i is equal to zero के लिए चल रहा है, मतलब हम फर्स्ट रो के एलिमेंट्स को इनपुट कर रहे हैं, उसमें कॉलम नंबर zero, one, two, three चारों कॉलम्स के हम एलिमेंट्स को इनपुट कर लेंगे। फिर i is equal to one के लिए अगर चलेगा तो उसमें हम सेकेंड रो के एलिमेंट इनपुट कर रहे हैं, यानी column number zero, one, two, three and कुछ इस तरीके से सारे के सारे 2d arrays के एलिमेंट्स को हम इनपुट कर लेंगे। अब इसी चीज को कोड में कन्वर्ट करते हैं। सबसे पहले इनपुट के लिए लूप्स लिखते हैं। For, for int i is equal to zero, i जब तक लेस देन हमारा रोज नहीं हो जाता, i को करते रहेंगे plus plus. Inner loop control कर रहा होगा कॉलम्स को एंड आउटर लूप कंट्रोल कर रहा होगा हमारी रोज को।
J is equal to zero, j जब तक लेस देन कॉलम्स नहीं रहता, j plus plus. अब हर बार क्या करेंगे, इनपुट लेंगे S C dot next int से और इस इनपुट को कहाँ स्टोर करवा देंगे, इसको स्टोर करवा देंगे numbers of i comma j में। तो आई कॉमा जे जो लोकेशन थी उसको हमने कुछ इस तरीके से लिख दिया java में। यहाँ पर जो आई है वो हमारा रो नंबर है और जो जे है वो हमारा कॉलम नंबर है। इस तरीके से हमने इनपुट ले लिया। अब इन्हीं एलिमेंट्स को हमें आउटपुट करवाना होगा, तो सिमिलर लूप लिखेंगे। सबसे पहले हम कैसे आउटपुट करवाना चाहते हैं, एक मैट्रिक्स की फॉर्म में, मतलब जैसे हमने अभी विजुअलाइजेशन की बात की कि कुछ ऐसा दिख रहा होगा टेबल की फॉर्म में, वैसे ही हम उसको आउटपुट करवाएंगे। देखते हैं कैसे। I is equal to zero से लेकर फिर से हम रो वाइज चल रहे हैं एंड यहाँ पर आउटपुट में लिख देंगे हम numbers of I J and यहाँ पर दे देंगे एक छोटी सी स्पेस। तो कुछ इस तरीके से हम आउटपुट कर रहे होंगे। अब समझें कि कैसा आउटपुट आ रहा होगा, तो एक बार इस कोड को रन करते हैं, उसके बाद इसको हल्का सा ड्राई रन करेंगे। सबसे पहले इनपुट करेंगे टोटल नंबर ऑफ रोज, हमें तीन रोज को इनपुट करना है, पांच कॉलम नंबर्स को इनपुट करना है। अब सारे के सारे नंबर्स हमें इनपुट करने हैं। तो सबसे पहले हम दे रहे होंगे one two three four five, उसके बाद five four three two one, उसके बाद दोबारा से one two three four and five. तो ये हमने दिया था अपना टू डी एरे इनपुट और ये हमारे लिए हमारा टू डी एरे आउटपुट होकर आ गया वैसा का वैसा जैसा हमने इनपुट किया था। अब इस इनपुट स्टेटमेंट को तो हम समझ गए थे, आउटपुट स्टेटमेंट्स को कैसे समझे? हमने रो वाइज और हमने एक एक रो पर जाकर फिर उस रो के एक एक कॉलम के लिए उस सेल को प्रिंट करवाया और हर एक सेल को प्रिंट करवाने के बाद हमने एक स्पेस दे दिया, यानी ये वन प्रिंट हुआ, फिर एक स्पेस आया, फिर टू प्रिंट हुआ, फिर एक स्पेस आया, फिर थ्री प्रिंट हुआ, फिर एक स्पेस आया, फिर फोर प्रिंट हुआ, फिर एक स्पेस आया। और जैसे ही लास्ट एलिमेंट आ गया, मतलब फाइव आ गया और हम इस लूप से बाहर निकल रहे होंगे, तो उस पॉइंट पर हम एक नेक्स्ट लाइन प्रिंट कर देंगे, यानी अगली जो रो होगी वो नेक्स्ट लाइन के अंदर प्रिंट हो रही होगी। तो कुछ इस तरीके से हमने अपने टू डी एरे के सारे एलिमेंट्स को इनपुट लेना भी सीख लिया है, आउटपुट देना भी सीख लिया है। अब एक सैम्पल क्वेश्चन करेंगे और थोड़ा सा और अंडरस्टैंडिंग बना लेंगे कि टू डी arrays काम कैसे करते हैं। अब हमें क्वेश्चन गिवन है, क्वेश्चन में है take a matrix as input from the user, यानी हमें एक टू डी एरे ही यूजर से इनपुट लेना है। Search for a given number x, हमें कोई नंबर दिया होगा एक्स, हमें उसको अपनी मैट्रिक्स के अंदर सर्च करना है और जहां पर भी मिल जाए उस पॉइंट के हमें इंडिसेस प्रिंट करने हैं, यानी रोज और कॉलम प्रिंट करना है या फिर आई कॉमा जे हमें प्रिंट करना है जहां पर भी हमें वो नंबर मिल जाए। अब इसके लिए कोड लिखकर देखते हैं कि कैसे कर रहे होंगे ये चीज। सबसे पहले तो हम इनपुट ले लेंगे इसी तरीके से अपने नंबर्स को, उसके बाद X जिस नंबर के लिए हमें सर्च करना है उसको इनपुट लेते हैं नेक्स्ट इंट की फॉर्म में। अब यहाँ पर हमें आउटपुट तो कराना नहीं है। अब बात करें लॉजिक की कि लॉजिकली कैसे कर रहे होंगे ये चीज़, तो हमें पता है कि हमें इनपुट कैसे लेना है अपने एरे को, 2D array को, उसको हमने इनपुट ले लिया, उसके अंदर कुछ नंबर्स हमारे स्टोर्ड होंगे 4 3 2 1 1 2 3 4, इस तरीके से कुछ नंबर स्टोर्ड होंगे। ये 1 की जगह हम 11 कर देते हैं ताकि काफ़ी क्लियर हो जाए कि हमें सर्च किसके लिए करना है, और x को ले लेते हैं 11। अब हम इस 11 तक कैसे पहुंचे, तो जैसे हमने आउटपुट किया था किसी भी एरे को, किसी भी 2D array को अगर हमें ट्रवर्स करना है, ट्रवर्स मतलब उसके एलिमेंट्स पर अगर ट्रैवल करना है, तो जिस तरीके से हमने उसे इनपुट लिया है, जिस तरीके से हमने उसे आउटपुट किया है, उसी तरीके से हम उस 2D array के हर एक सिंगल एलिमेंट पर जा सकते हैं। यानी अगर हम रो वाइज निकलें तो सबसे पहले यहाँ पहुंचेंगे, फिर यहाँ पहुंचेंगे, फिर यहाँ, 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 और इस तरीके से पूरे के पूरे 2D array पर हम ट्रैवल कर लेंगे, सारे के सारे 2D array पर ट्रवर्स कर लेंगे। और जाते जाते क्या करेंगे, हर एक एलिमेंट के साथ, यानी numbers of i comma j के साथ कंपेयर कर लेंगे कि क्या वो हमारे x के इक्वल है। तो वही सेम नेस्टेड लूप्स हमें लिखने हैं और हर एक सिंगल सेल पर जाकर कंपेयर करना है क्या उस सेल पर स्टोर्ड एलिमेंट हमारे गिवन x के इक्वल है। जैसे इक्वल हो जाएगा वहां पर हम लिख देंगे कि number is found at which index i comma j, और नहीं मिलता तो लास्ट में लिख देंगे नंबर is not found. अब नंबर is not found वाला केस हम ले ही नहीं रहे, नंबर हमेशा होगा और सिंगल यूनिक नंबर होगा। अब इसको कोड की फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। सबसे पहले आएगा outer loop for int i is equal to zero to rows i plus plus, फिर आएगा हमारा inner loop for int j is equal to zero, j is less than columns, j plus plus. उसके बाद हम कंपेयर कर लेंगे x के साथ, यानी if numbers of i comma j is equal to is equal to x, तो यहीं पर हम प्रिंट कर देते हैं x found at location i comma हमारा j, कुछ इस तरीके से। तो अब आप सोच रहे होंगे कि इतने सारे प्लस क्यों हमने लिखे हैं, तो थोड़ा सा फॉर्मेटिंग के लिए लिखे हैं कि काफ़ी अलग अलग स्ट्रिंग्स हमें एक साथ मिल जाएं तो आउटपुट थोड़ा अच्छा हमारा निकल कर आएगा। अब क्या करते हैं, रन करते हैं अपने कोड को। सबसे पहले इनपुट करेंगे, जो हमने मैट्रिक्स अभी बनाई है उसी मैट्रिक्स की बात कर रहे होंगे, एग्जाम्पल मैट्रिक्स की, जिसका साइज था थ्री क्रॉस फोर। तो रोज हैं तीन, कॉलम्स हैं हमारे चार। उसके बाद नंबर्स इनपुट कर देते हैं one two three four, four three two eleven, one two three and four. अब x जो है वो है इलेवन और हमारे लिए आउटपुट आया है x found at locations zero comma three.
यहाँ पर लोकेशन होना चाहिए। ज़ीरो कॉमा थ्री कैसे आया? अब हम बात करें अगर अपने इस मैट्रिक्स की, तो इसमें 11 जो है वो कौन सी लोकेशन पे था? रो थी हमारी वन एंड कॉलम था हमारा थ्री, तो लोकेशन हो गई one comma three which is the same as जो भी हमारा आउटपुट आया। तो कुछ इस तरीके से हम 2d arrays के साथ अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं और उसके ऊपर ट्रिवर्स करते हैं। अब नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स होंगे, साथ के साथ कुछ प्रॉब्लम्स होंगी, उन प्रॉब्लम्स को खुद से हमें ज़रूर करके देखना है, क्योंकि सेम कोड को अगर तीन चार बार लिख लेंगे, बेसिक से अगर हम शुरू कर रहे हैं, बेसिक से अगर java को पढ़ रहे हैं, तो हमारे लिए फ़ायदा ही फ़ायदा हो रहा होगा, क्योंकि फिर वो कोड हमें याद हो जाएगा, दोबारा सेम कोड के लिए नोट्स को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ रही होगी। तो I hope कि उन प्रॉब्लम्स को आप अच्छे से सॉल्व कर रहे होंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep practicing.